नमस्कार दोस्तों, भारत का भूगोल विषय की MCQ आधारित टेस्ट सीरीज में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन। आज की इस टेस्ट सीरीज का महत्वपूर्ण टॉपिक है bharat ki marda। तो आइए हम शुरू करते हैं आज की टेस्ट सीरीज का प्रथम प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है। प्रश्न संख्या एक, भारत की निम्न मिट्टियों में से कौन बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण निर्मित हुई है? ऑप्शन ए है जलोढ़ मिट्टियां, ऑप्शन बी है लेटेराइट मिट्टियां, ऑप्शन सी है लाल मिट्टियां और ऑप्शन डी है रेगूर मिट्टियां। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी रेगूर मिट्टियां। इसे काली मिट्टी या कपास मिट्टी भी कहते हैं। इसका निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट से निकले लावा के ठंडा होने के उपरांत उसके उपक्षय होने से बनी है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, देश की निम्नलिखित मिट्टियों में से किसे स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है? ऑप्शन ए है जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन बी है लेटेराइट मिट्टी, ऑप्शन सी है कपास की काली मिट्टी और ऑप्शन डी है मरुस्थलीय मिट्टी। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी कपास की काली मिट्टी। काली मिट्टी में तीव्र जलधारा की क्षमता पाई जाती है। यह भीगने पर ठोस और चिपचिपी हो जाती है और सूखने पर आंकुचित एवं दरार युक्त हो जाती है, इसलिए इसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, लावा मिट्टियां पाई जाती है। ऑप्शन ए है छत्तीसगढ़ मैदान में, ऑप्शन बी है सरयू पार मैदान में, ऑप्शन सी है मालाबार पठार में और ऑप्शन डी है शिलोंग पठार में। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी मालवा पठार में लावा मिट्टियां पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, लेटेराइट मिट्टी मिलती है उत्तर प्रदेश में, बी ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश में, सी ऑप्शन है पंजाब में और डी ऑप्शन है महाराष्ट्र में। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र में लेटेराइट मिट्टी मिलती है।
इसमें के अंतर्गत देखा जाए तो उष्णकटिबंधीय भारी वर्षा के कारण होने वाली तीव्र विक्षालन क्रिया के परिणाम स्वरूप लेटेराइट मिट्टी का निर्माण हुआ है। ये आर्द्र प्रदेशों की अपक्षालित मिट्टियां हैं जिनकी उर्वरता कम होती है और इसका सर्वाधिक विस्तार केरल राज्य अर्थात मालाबार तटीय प्रदेश में और उसके बाद महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो ऑप्शन ए है लाल मृदा, ऑप्शन बी है काली मृदा, ऑप्शन सी है जलोढ़ मृदा और ऑप्शन डी है चूनेदार मृदा। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, जलोढ़ मृदा जो है वो सर्वाधिक उपजाऊ मृदा रहती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या छह, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। ऑप्शन ए है भाबर, ऑप्शन बी है बांगर, ऑप्शन सी है खादर और ऑप्शन डी है खोंडोलाइट। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी बांगर। तो पुरानी कछारी मिट्टियां जो है वो गंगा के मैदान के अंतर्गत बांगर कहलाती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा की जल धारण क्षमता कम होती है? ऑप्शन ए है बलुई दोमट, ऑप्शन बी है दोमट बालू, ऑप्शन सी है मटियार दोमट और ऑप्शन डी है दोमट। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए बलुई दोमट जो है इसमें जल धारण क्षमता कम होती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक है? ऑप्शन ए है एल्यूमिनियम की मात्रा, ऑप्शन बी है कैल्शियम की मात्रा, ऑप्शन सी है नाइट्रोजन की मात्रा और ऑप्शन डी है फास्फोरस की मात्रा। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, कैल्शियम की मात्रा जो है वो पश्चिमी राजस्थान की मिट्टियों में अधिक पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? प्रश्न ए है आलू, प्रश्न बी है सोरघम, ऑप्शन सी है सूरजमुखी और ऑप्शन डी है मटर। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी मटर, क्योंकि दलहनी फसलें वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण के द्वारा मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है, जिसके आधार पर प्रश्न संख्या नौ का सही आंसर रहेगा डी मटर। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी फसल उगाई जाती है? ऑप्शन ए है गेहूं, ऑप्शन बी है चावल, ऑप्शन सी है उड़द और ऑप्शन डी है गन्ना। तो इसके आधार पर हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी उड़द। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह है, भारत में सबसे बड़ा मिट्टी का वर्ग है। ऑप्शन ए है लाल मिट्टी, ऑप्शन बी है काली मिट्टी, ऑप्शन सी है बलुई मिट्टी और ऑप्शन डी है कच्छारी मिट्टी। तो इसके आधार पर इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी कच्छारी मिट्टी, अर्थात जलोढ़ मिट्टी भारत में सबसे बड़े वर्ग वाली मिट्टी रहती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, रेगुर मिट्टी सबसे ज्यादा है। ऑप्शन ए है महाराष्ट्र में, बी है तमिलनाडु में, सी है आंध्र प्रदेश में और डी है झारखंड में। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र में रेगुर मिट्टी ज्यादा है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, भारतीय मृदाओं में जिस सूक्ष्म मृदा तत्व की सर्वाधिक कमी है वह है। ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी लोहा, ऑप्शन सी मैंगनीज और ऑप्शन डी जस्ता। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी जस्ता की सर्वाधिक कमी पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? ऑप्शन ए है चिकनी मिट्टी में, ऑप्शन बी है पांसु मिट्टी में, ऑप्शन सी है बलुई मिट्टी में और ऑप्शन डी है लोमी मिट्टी में।
तो इसके आधार पर हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, चिकनी मिट्टी में जो है वो पौधों को सबसे अधिक पानी मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर भूमि का पीएच मान कितना होने की संभावना है? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है छः से सात और ऑप्शन डी है नौ से दस। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, छः से सात जो है वो पीएच मान होने की संभावना रहती है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या सोलह, मिट्टी में खारापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है। ऑप्शन ए शुष्क कृषि विधि, ऑप्शन बी खेतों में जिप्सम का उपयोग, ऑप्शन सी वृक्षारोपण और ऑप्शन डी समोच्च रेखाओं के अनुसार कृषि। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, खेतों में जिप्सम का उपयोग। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह, किसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है? Option A rock phosphate, option B gypsum, option C खाद और ऑप्शन डी यूरिया। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी जिप्सम। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या अठारह, भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है। ऑप्शन ए है गुजरात राज्य में, ऑप्शन बी हरियाणा राज्य में, ऑप्शन सी पंजाब राज्य में और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश राज्य में। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश राज्य में भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या उन्नीस, भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी है हरियाणा में, ऑप्शन सी है गुजरात में और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र में। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी गुजरात में।
नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या 20, निम्नलिखित में कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन ए है अम्लीय मिट्टी, ऑप्शन बी है क्षारीय मिट्टी, ऑप्शन सी है जलोढ़ मिट्टी और ऑप्शन डी है रेगड़ मिट्टी। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, अम्लीय मिट्टी जो है वो चाय बागानों के लिए उपयुक्त रहती है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 21, भारत में निम्न में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन की समस्या गंभीर है? ऑप्शन ए है मालवा पठार, ऑप्शन बी है शिवालिक पहाड़ियों के पाद क्षेत्र, ऑप्शन सी है दंडकारण्य क्षेत्र और ऑप्शन डी है मेघालय पठार। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, शिवालिक पहाड़ियों के पाद क्षेत्र, जहां पर मृदा अपरदन की समस्या गंभीर रहती है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या 22, निम्नलिखित में भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है? ऑप्शन ए है मालवा पठार, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश तराई क्षेत्र, ऑप्शन सी है आंध्र तटीय क्षेत्र और ऑप्शन डी है चंबल घाटी। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी, चंबल घाटी क्षेत्र में जो है वो मृदा अपरदन अत्यधिक प्रभावित रहता है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 23, कौन सा तरीका मिट्टी की उर्वरता प्राप्त करने का नहीं है? ऑप्शन ए है फसल चक्र, बी है मिश्रित खेती, सी है बीज संशोधन और डी है बहुफसली खेती। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, बीज संशोधन जो है वो मिट्टी की उर्वरता प्राप्त करने का नहीं है, जो तरीका जो रहता है वो सही नहीं रहता। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 24, फसल चक्कर आवश्यक है। ऑप्शन ए पादपों में प्रोटीन वृद्धि हेतु, ऑप्शन बी विभिन्न फसलों की प्राप्ति हेतु, ऑप्शन सी मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि हेतु और ऑप्शन डी मृदा की नमी को बनाए रखने हेतु। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि हेतु फसल चक्र जो है वो आवश्यक रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या 25, मृदा क्षरण को रोका जा सकता है? ऑप्शन ए है सघन वर्षा से, ऑप्शन बी है वन नाशन से, ऑप्शन सी है वन रोपण से और ऑप्शन डी है अतिचारण से। तो इस प्रश्न का सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, वन रोपण से। तो ये थी आज की महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज जिसका मुख्य टॉपिक था bharat ki marda। तो इसी प्रकार की महत्वपूर्ण प्रश्नों आधारित टेस्ट सीरीज में आपसे पुनः मुलाकात होगी और उस टेस्ट सीरीज का महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा वो है भारत की प्राकृतिक वनस्पति। तो आप इस टॉपिक को बढ़िया से तैयार करें और नेक्स्ट टेस्ट के लिए तत्पर रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।